ये कहानी है दो छोटे से शहर के मेहक और राज की। ये दोनों बहुत ही आलसी बच्चे थे जो कभी अपने माता पिता की बातें नहीं मानते थे। एक बार की बात है जब मेहक और राज ने अपने घर के बहुत ही बगीचे में बैठे हुए थे। उनके माता पिता ने उन्हें कहा था कि पढ़ाई में ध्यान देना बहुत जरूरी है, पर ये दोनों बच्चे थोड़ी ना सुनते थे।
एक दिन गुलाब के पौधे ने मेहक की उंगली से बात की। मेहक, हमें सुनो, तुम्हारे माता-पिता सही कह रहे हैं। पढ़ाई में ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। मेहक हैरान हो गई और बोली, तुम कैसे बात कर रहे हो? तुम तो सिर्फ एक पौधे हो। गुलाब मुस्कराया और कहा, हाँ, पर हमें भी अच्छे से पता है कि पढ़ाई में ध्यान देना कितना महत्वपूर्ण है। तुम्हें भी सुनना चाहिए। इसके बाद नीला आसमान में चमकते सितारे ने राज की उंगली से बात की। राज, तुम्हें अपने माता-पिता की बातों का अधिक से अधिक मूल्य देना चाहिए। वे तुम्हारे भले के लिए ही कह रहे हैं। राज ने कहा, मैं अभी तक क्यों नहीं सुना? क्या वे सच में सही हैं? सितारे ने मुस्कराया और कहा, हाँ, वे सही हैं। पढ़ाई करो और अपने सपनों की ऊंचाइयों को छूने के लिए मेहनत करो।
मेहक और राज ने उस दिन से अपने माता पिता की बातों का अधिक से अधिक मूल्य देना शुरू किया और पढ़ाई में मेहनत करने लगे। उनकी उंगलियों के साथ बातचीत ने उन्हें समझाया कि आलस्य करना उन्हें कहानी में कहानी तक नहीं ले जाएगा। जब वे मेहनत करने लगे तो उनकी जिंदगी में नए रंग आने लगे। यही थी मेहक और राज की उंगली की कहानी, जो हमें यह सिखाती है कि कभी-कभी हमें अपने प्रियजनों की सलाहों का मूल्य देना बहुत जरूरी है।